2024 में अगर आप भी बनना चाहते हो सरकारी शिक्षक और पढ़ाना चाहते हो सरकारी कलम से और सरकारी बोर्ड पर तो ये टॉप पाँच नौकरियाँ आपके लिए है। ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले तो शुरुआत करते हैं NVS नवोदय विद्यालय समिति से। NVS ने अपने नोटिफिकेशन के थ्रू ये सशक्त कर दिया कि 15 जुलाई को अपना डिटेल नोटिफिकेशन आएगा। उन्होंने कैलेंडर लॉन्च कर दिया एक साल पहले ही। 30 सितंबर को आपका एग्जाम हो जाएगा एंड 2025 से आपकी ज्वाइनिंग भी हो जाएगी। हाउएवर जो भी स्टूडेंट्स कॉन्ट्रैक्चुअल या नॉन टीचिंग पोस्ट पर अपीयर होंगे, उनकी ज्वाइनिंग आपको फ़र्स्ट जनवरी से ही देखने को मिल जाएगी। 2022 में इसका लास्ट एग्जाम हुआ था एंड टीचिंग पोस्ट पर इसकी टोटल वैकेंसी आई थी 2200, जिसमें कुछ नॉर्थ ईस्टर्न रीजन्स की भी थी। इस बार बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी है, आपको वैकेंसी में भी जंप दिख रहा है, दस हज़ार प्लस हमारे एस्टिमेटेड पद हैं। अब इन पदों को ग्रैब करने के लिए आपको बस एक ही सीट चाहिए, तैयारी कर दो शुरू, क्योंकि इसी साल आपको एग्जाम देना है एंड इसी साल आपकी नौकरी भी लग जाएगी। बात करते हैं नेक्स्ट नौकरी पर, जिसका नाम है बीपीएससी बिहार शिक्षक भर्ती। फेज 3.0 जुलाई में होने की संभावना है एंड इसके जस्ट बाद आपको अगस्त एंड सितंबर में बीपीएससी 4.0 एग्जाम भी देखने को मिलेगा। एक उम्मीद है बिहार शिक्षक भर्ती में, जहाँ पर जो लिखित में पद हैं अभी वो तो हैं एक लाख प्लस, लेकिन हम बात करते हैं जो भी चेंजेस हमें बढ़ती स्पीड से एग्जाम देखने को मिल रहे हैं, तो वहाँ कहीं पे भी जो भी डिस्क्रिपेंसी देखने को मिल रही है, तो वहाँ पे जो भी पदों का मतलब जो बढ़ना और घटना हो रहा है, तो हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि मैक्सिमम टू मैक्सिमम भी लगा लें या मिनिमम टू मिनिमम भी लगा लें, तो सत्तर हज़ार पद तो हमारे पास कहीं नहीं गए हैं एंड इसके अगेंस्ट ही हमको तैयारी करनी है। फेज़ टू में अच्छे सिलेक्शंस हुए हैं, फेज़ थ्री में भी अभी अच्छे सिलेक्शंस होने की संभावना है, बिहार एस्टेट भी तेज़ी से हो रहा है, तो ये नौकरी तो मतलब अ हिट होनी चाहिए, अ मिस बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट जॉब की बात करते हैं, नेक्स्ट एग्जाम की बात करते हैं, E M R S Eklavya model residential society phase one का एग्जाम इसका दिसंबर में हुआ, स्टूडेंट्स को ज्वाइनिंग लेटर भी मिल गया है, पंद्रह बीस दिनों में स्टूडेंट्स की ज्वाइनिंग होने वाली है, प्रोविजनल लेटर भी पहले से ही आ गया था स्टूडेंट्स का। तो हम जितना स्फूर्ति से यहाँ पे ये काम चल रहा है, आप ये मान करके चलेंगे कि कहीं ना कहीं न्यूज़पेपर कटिंग से एंड uh, सरकार uh, की तरफ से ये सब कुछ सुनने को मिल रहा है कि फेज़ टू भी हमें जल्द ही देखने को मिलेगा। पूरा प्योरली रेजिडेंशियल स्कूल्स पर uh, आधारित ये सोसाइटी है एंड यहाँ पर आपको इम्पैक्ट वाइडर क्रिएट करने का मौका मिल रहा है, शेड्यूल्ड ट्राइब स्टूडेंट्स को पढ़ाने का मौका मिल रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर जो वैकेंसी एस्टिमेटेड है, दरअसल EMRS की जो वैकेंसी है वो तीन फेजेस में आनी थी, जिसमें से साढ़े दस हज़ार पदों पर वैकेंसीज ऑलरेडी आ चुकी हैं। मैंने इससे पहले एक सेशन किया था जहां पर टोटल पद आपको कैलकुलेट करके बताए भी थे, तो हम ये मान के चल सकते हैं कि अट्ठाईस हज़ार पद पदों के अगेंस्ट हमें इस बार तैयारी करनी है। एंड इसका भी नोटिफिकेशन आपको जुलाई में राइट आफ्टर द इलेक्शंस बहुत सारे नोटिफिकेशंस आपको देखने को मिलेंगे।
पिछली बार की तरह ही जुलाई में नोटिफिकेशन आया था, दिसंबर में आपका एग्जाम हो गया था, यही आपका नोटिफिकेशन का ट्रेंड रहेगा, यही आपके एग्जाम का ट्रेंड रहेगा। तो इसी साल ही आपको तैयारी करके साइड में रख देना है। नेक्स्ट एग्जाम की बात करूंगी D triple S B. D triple S B ने TGT एंड PGT के पोस्ट पर वैकेंसी अपनी रिलीज कर दी है, जिन पर एग्जाम भी होने वाला है। मोस्ट अवेटेड इसमें जो पद बचा है वो है PRT। तो dsssb में PRT में कह सकते हैं कि 5000 प्लस वैकेंसीज आने वाली है, जिसका नोटिफिकेशन शॉर्टली आपको जुलाई में देखने को मिलेगा। अगस्त में हाउएवर आपको TGT पोस्ट पर भी एग्जाम्स देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट फाइनल जो हमारी मच अवेटेड नौकरी या एग्जाम है वो है यूपी। उत्तर प्रदेश भर्ती के लिए अगर मैं बात करूं तो इसमें यूपी टेट है, यूपी सुपर टेट है, यूपी एलटी ग्रेड है, यूपी TGT PGT है, यूपी असिस्टेंट प्रोफेसर है। अब सरकार के बदल जाने की वजह से आयोग पर जो दबाव है उसमें आप देख सकते हैं कि सीएम ऑफिस से कंसेक्यूटिव मैसेजेस एंड ट्वीट्स आ रहे हैं कि जितनी भी विलंबित भर्तियां और नियुक्तियां हैं उन पर सबसे पहले कार्रवाई की जाए, जल्द से जल्द एग्जाम कंडक्ट करवाया जाए। मैं आपको एस्टिमेटेड बात बता देती हूँ, बहुत सारे आर्टिकल्स के थ्रू आपको देखने को मिलेगा। आज भी उत्तर प्रदेश में हेड मास्टर्स, असिस्टेंट टीचर्स की पोस्ट्स में अगर मैं कहूँ तो पचासी हज़ार पोस्ट पेंडिंग है, ठीक है। तो ये पद हम एस्टिमेटेड मान करके चल रहे हैं कि लगभग आपको अस्सी हज़ार पद यूपी की भर्ती में मिलेंगे ही मिलेंगे। शुरुआत होगी TGT PGT के पोस्ट से, क्योंकि आयोग अपना बन चुका है, जनवरी में ही पूरे मतलब पूरा विस्थापित हो चुका है, तो अब सबसे पहला काम यही होगा। तो इन पांच एग्जाम्स के लिए जो आपकी राइट अप्रोच होनी चाहिए वो ये है कि किसी भी टीचिंग एग्जाम में आपको पेपर वन प्लस पेपर टू की तैयारी कंबाइंड करनी है, क्योंकि मेरिट आपको इन टोटल बनानी है। पेपर टू, पेपर वन में लगभग आपको ये सब्जेक्ट्स देखने को मिलेंगे, जिन सब्जेक्ट में लैंग्वेज का एक बहुत ही क्रूशल रोल है। किसी एग्जामिनेशन में लैंग्वेज क्वालिफाइंग है जैसे EMRS, NVS, किसी एग्जाम में लैंग्वेज कंपल्सरी है जैसे कि DSSSB, ठीक है। तो इस बार उत्तर प्रदेश का भी जो पैटर्न है वो चेंज होता हुआ दिखेगा, क्योंकि 2022 से जो स्टूडेंट्स, 13 लाख स्टूडेंट्स ने यूपी TGT PGT की पोस्ट पे 4000 वैकेंसी के अगेंस्ट जो फॉर्म फिल किया था वो अभी भी वेट कर रहे हैं। एंड काफ़ी न्यूज़ के थ्रू सुनने में आया कि अब इसका भी एग्जाम का पैटर्न चेंज होगा और बाकी सारे एग्जाम्स की तरह ही कंडक्ट करवाया जाएगा। तो पेपर वन की तैयारी आपको किसी भी टीचिंग एग्जाम के लिए इसी तरीके से करनी है। Maths, reasoning, GK and languages दोनों पर आपका कंपल्सरी फोकस होना चाहिए, चाहे वो क्वालिफाइंग क्यों ना हो। बहुत सारे ऐसे एग्जाम्स हैं जिसमें नेगेटिव मार्किंग भी है, in fact except for BPSC negative marking आपको लगभग सब में देखने को मिल रही है पॉइंट टू फाइव। तो इसकी तैयारी के लिए सबसे क्रूशल चीज़ होगी आपका टाइम मैनेजमेंट। सब्जेक्ट्स बहुत सारे हैं, हर सब्जेक्ट में कितना टाइम डेडिकेट करें, क्या स्ट्रेंथ है, क्या वीकनेस है। DSSSB जैसे एग्जाम जिसमें आप बार बार पलट कर भी नहीं देख सकते हो एक सेट के कंप्लीट हो जाने पर, ट्वेंटी क्वेश्चंस के कंप्लीट हो जाने पर, तो उस केस में रिव्यू, ओवरव्यू, प्रीव्यू कैसे किया जाए क्वेश्चंस को, ये सब आपको टाइम मैनेजमेंट एंड आपकी प्रैक्टिस सिखाएगा।
पेपर टू में हाउएवर अगर आपको मास्टर करना है तो आपको अपना मास्टर सब्जेक्ट का ही बनना है। टीजीटी पीजीटी पोस्ट पे अगर मैं बात करूं तो आपका जो लेवल है वो graduation, post graduation, UGC NET level के हिसाब से आपकी जो पेपर पैटर्न है उसमें क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो इसमें एक ही रामबाण है, वो है प्रैक्टिस, जिससे कि आपकी कंसेप्चुअल क्लैरिटी हो और आप अपने सब्जेक्ट पर मास्टरी होल्ड कर सके। सब्जेक्ट पर आपका अच्छा होल्ड हो तो उसके बाद तो नौकरी खुद आएगी आपके पास चलने। Paper one plus paper two की तैयारी कंबाइंड आपके लिए करनी ज़रूरी है और वो तैयारी हो राइट डायरेक्शन में। मतलब किसी भी एग्जाम की तैयारी के लिए आपके पास उस एग्जाम का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हो, वो किन किन एग्जाम से मिलता जुलता है वो वैसा आपके पास पैटर्न हो, अपनी स्ट्रेंथ एंड वीकनेस को पहचानने का एक अटूट मतलब एक तरीका हो जो किसी को नहीं पता, आपकी खुद की इंडिविजुअलिटी हो एंड एक राइट अप्रोच हो। अगर आप कम से कम समय में फर्स्ट अटेम्प्ट में सिलेक्शन लेकर के ऐसी वाली तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे इन सभी एग्जाम्स के लिए किसी भी बैच में जुड़ने के लिए आप हमारे आज टीचिंग महापैक में एनरोल कर सकते हैं। टीचिंग महापैक एक एंटायर सिलेक्शन किट है जो कि आपको जिसका एक्सेस मिलेगा Adda247 की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर। जैसे ही आप Adda247 की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे तो आप ऑल कोर्सेज टीचिंग पे जा सकते हैं। टीचिंग एग्जामिनेशन में ये सभी एग्जाम्स एंड इनकी तैयारी के लिए अलग-अलग सब्जेक्ट्स एंड अपॉर्चुनिटीज आपको मिलेगी। फिलहाल मैं बात कर रही हूँ टीचिंग महापैक की, जिसमें आपको किसी एक नहीं, दो नहीं, सभी एग्जाम की तैयारी की एक्सेसिबिलिटी मिल रही है, राइट टेस्ट सीरीज मिल रही है, राइट गाइडेंस मिल रही है, राइट ई बुक्स मिल रही हैं। तो ये सभी तैयारी को एक मतलब डायरेक्शन में या वन स्टॉप सोल्यूशन में एक्सेस करने के लिए आप जो है टीचिंग महापैक को परचेज कर सकते हो। अब इससे होगा क्या, आपका एक एग्जाम क्लियर हुआ, शायद आपको दूसरी जॉब अपॉर्चुनिटी बेटर लगे तो आप दूसरे पे मूव ऑन कर जाओगे, दूसरा आपके लिए बेहतर साबित होगा, शायद आप फाइनल डेस्टिनेशन तक पहुंच जाओगे, या हो सकता है एक ही बारी में आपका एक एग्जाम क्लियर हो जाए और आपको वही चाहिए था। तो इससे आप फ्यूचर तक के लिए तैयारी कर सकते हो। जो भी स्टूडेंट आज हमारे बैच में एनरोल करना चाहता है टीचिंग महापैक में, ओरिजिनल प्राइस हमारे बैच का उन्नीस हज़ार है। आप इस पे कोड यूज कर सकते हैं Y four four nine, Y चार सौ उनचास। जैसे आप ये कोड लगाएंगे तो आप हमारे बैच में किस मतलब सभी एग्जाम्स का वन स्टॉप सोल्यूशन और उसकी तैयारी आपको मात्र पैंतालीस सौ रुपये में करने को मिलेगी। एंड खास बात यह है, मज़े की बात यह है कि बारह प्लस बारह महीने हम आपको इसमें फ्री दे रहे हैं, तो आपका ड्यूरेशन भी बढ़ गया। देखो इलेक्शन का राइट आफ्टर वाला जो ये टाइम है ये बहुत क्रूशल है, क्योंकि सभी पदाधिकारी अपनी अपनी जो है गद्दियों पर बैठेंगे एंड पुराना जितना भी काम है उनको समझेंगे एंड वैकेंसीज जो भी हमारी इम्पेंडिंग है उनको रिलीज करेंगे। एग्जाम हाथों हाथ होगा, नौकरी हाथों हाथ मिलेगी, तो तैयारी क्यों ना हाथों हाथ हो, क्यों इस पर प्रोक्रेस्टिनेट करना और वेट करना। सो फ्रेट नॉट, तैयार, अब वेट और नहीं करना, अब सिर्फ तैयारी एंड धावा बोल देना है। सो, आप फटाफट से एनरोल कीजिए हमारे बैच में एंड मैं प्रॉमिस करती हूँ कि paper one, paper two, qualifying exams, languages, इन सब की तैयारी आपको मैं करवाऊंगी एंड हमारी पूरी टीम करवाएगी एंड सिलेक्शन को भी हम एम्बार्क करेंगे। So all the very best. मिलेगा ज़रा हमें हमसे हमारी क्लासेस में, ताकि हम सिलेक्शन की तरफ एक नींव रख सकें। Good luck.
एंड ऑल्सो या वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि हर एग्जाम अपने आप में इतना यूनिक है, इतना इतना इंडिविजुअलिस्टिक है कि उसकी जो इंपॉर्टेंस है उसको समझना, इंसाइटफुल इन्फॉर्मेशन जानना, डिटेल किसी भी एग्जाम की जानना, वो आपको इस चैनल पे मिलेगी। Good luck.